कि अजय को अजय को अजय को अजय को तो अब हम ना कलियानपूर के एरिया में हम निकल रहे थे तो यहां पर एक ना ओम की छोटी सिस्टर ओम से छोटी है तो मिल गई है जिसका नाम है हस्ती अभी अभी एक्जाम देखे आ रही हमारे सब्सक्राइबर सी है हमारे वीडियोस देखते तो अभी हम घर आए यहां रास्ते पर ही है घर तो थोड़ा सा घूमते चक्कर लगाते और दिखाते आपको अभी यहां पर यह देखके हमारी पेंसे यादा रही थी अभी तो गाई है लेकिन पहले बहुत ज्यादा वेंसे थी तो यह इस तरह के फार्म हाउस हमारे साइड होते है और बता दे वैसे हम आये थे महींद्रा का जो ट्रेक्टर है यूगराज उसमे और आगे आपको ट्रेक्टर का वोकराउंड और रिव्यू बताएंगे ओनर्शिप रिव्यू तो ट्रेक्टर का महींद्रा का नया मोडल आया 215 तो उसके बारे में और बेल हम दिखा रहे क्योंकि इसमें एक बात यह है कि बेलों का अगर साथी कोई है अभी के टाइम में एक तो किसान बेल रखे वो और दूसरा कि यह चोटे जो ट्रेक्टर से उससे बेलों को थोड़ा आराम मिलेगा क्योंकि जब बहुत ज्यादा काम होता है ना तो ट्रेक्टर बेल का दूस्मन नहीं है ट्रेक्टर बेल को आराम देता है तो बेल भी अच्छा है बेल भी पुराने टाइम में में तो किसान हूं और बापदादाओ की खेती है तो हमें सब पापा से वगेरा से सुनते आते कि बेल ठक जाते तो बेलों को आराम देने के लिए छोटे ट्रेक्टर बहुत काम में आते क्योंकि मौनसून में क्या होता है कभी कबार बड़े ट्रेक्टर नहीं चलते तो आपको दिखाते आगे यहां पर एक महिंद्रा का जो नया मोडल है 215 होस्पावर का चोटासा और इसका काम बहुत ही अच्छा है तो वह भी आपको दिखाते और ओनर्सूप रिव्यू भी हम जानेंगे इन से और यह ना हमारा जिसे बाहू है सब भी लोग चैनल मतलब फिर भी इतने बड़े नहीं लेकिन साइज में बड़े है और बेलो में यह उता है बेल गाए बेंस जब हम रुकिसान रखते न तो इनका हम इंसानों की तरह होता है यह छोटे से हम लोग लाते फिर यह बड़े होते फिर हमारी हेल्प करते हमें खेती में काम कुछ काम करना होता है कम काम देना होता है तो इसनल्य ट्रेक्टर जरूरि है में एक बार वापस पोइंट पे आजाता हूं क्योंकि इनके एज की बाद जसे हम इनसान बूड़े हो जाते तो हम भी इतना काम नहीं कर पाते लेकिन हम किसान रखते हैं और कुछ-कुछ लोग खोल भी देते वो भी मैं एक्सेप करता हूं लेकिन ज्यादातर किसान इनकी पूरी जिंदगी अपने साथ इनको रखते तो फिर यह होता है कि जब छोटा किसान होता है और आज के टाइम में बड़े किसान दीरे-दीरे कम होते जा रहे हैं क्योंकि खेतों के बटवारे होते लेकिन यहां पर यहां में पानी कम है लेकिन कुछ-कुछ जगाओं पर है भी तो बोर्वेल में होता है जो जमीन से पानी निकालते या कुवे में लेकिन ज्यादे तर अभी बोर्वेल में पानी है तो यहां पर तील लगे है तील लगाते है कोई मुंग लगाते है तो तब तक बारिष के उपर मन रह जाती है और नायां जो साल होता है हम किसानों का जो मhoot में वह रेडी हो जाता है तो इतनी जल्दी पछन लगते है उतना ही फाहिदा होता है। जितना इसमें लेट होंगे, तो जून आ जाता है, इसको रेडियो होते होते, और इसके उपर बारिस आती हमारे साथ एक बार हुआ था, पापा ने तील लगाए थे, जब हम लोग इंगलेंड में थे, तो पूरे खेत में तील लगे थे और बारिस आ गई उपर, क्योंकि बा लगवान ने इसको ऐसा बनाया कि इसके ऊपर थोड़ा सा भी पानी गिरे या बारिस जैसा वातरन होगा ना तो यह बंद हो जाते हैं तो इस टाइम पे भी हमारे तील भीगे थे लेकिन खराब नहीं हो थे तो तील लगाने का फाइदा भी है और यह नेचरली इस तरह से तरह से तील होते हैं अभी तो इसमें अलग अलग बहुत टाइब के बियारन आते हैं तो नहीं देखे होंगे ना तील हमाने नहीं लगाये कपके वैसे लग किसी और के खेत में देखे जिए ना पड़ता है और इसके अंदर देखो अभी तो अब यह बंगे तील होगे पर विस्टिंग में ये इसका काम जब करते हैं अभा ये चिपाग जाते हैं अब कार निलIGHT थoking दृट कित बहुत ही स्लीपर गार्स ऑंधि अग्निया शीग हो झाल फ्लडार शील देख और अभी झांकर प्र हमानी आज तो एब वहत ही स्लीपरे अशन अभी दिखब हो जा लेकिन छोटा सा ट्रेक्टर है और ओम जब भी छोटा ट्रेक्टर देखता है तो एक साइट होता है लेने के लिए हम भी लेंगे आगे अभी तो एक ट्रेक्टर है और बेल है हमारे पास लेकिन यह ट्रेक्टर एक तो 15 पावर का छोटा है और छोटी खेती में खास करके महिं तो बल्दे बाइट क्या-क्या एंजिन वगेरा का और डिजल का क्या है डिजल कितना लेता है इनका है जो 600-700 ग्राम अच्छा पर आवर और यह एंटी मोडल नहीं है मतलब यह नहीं लोंच किया है युराज तेले तो आय रहा है युराज तो सबको पता है जो इसमें जो बीच वाला है थोड़ा माइन और कलर का और डिफिरेंसिंग देता था जिसके बज़े से चेंज करके अभी यह ब्लेक वाला कर दिया अच्छा कोई प्रोब्लेम नहीं आएगा इसमें दूसरे दो एक्स्ट्रा पीने हो जो आगे क्या ख्याड़ को एक्स्ट्र प्रोड़ा कर दिया था तो कंपनी सेटोंगे टिया तो पुराना में रहा था अभी सिलवर कर दिया तो कंपनी ने चोटे मोटे चेंजिस करके यूरा जो पंद्रा उसपावर का वैसे यूराज का नाम लेते तो थो एल्यू जो किसान होंगे हमारे वीवर्स सब जानते ही ह छोटे ट्रेक्टरों में खास करके युराज का सब को पता होगा तो इसमे थोड़े जो कस्टमर की मांग के हिसाब से कंपनी हमें साथभी करती तो चोटे-ंब करके कंपनी ने और बेहतर प्रोड़क्ट बना के किसानों के सामने रखी और यह छोटा ट्रेक्टर जो खास काम में आता है न वो जहां तक मुझे पता है मुंगफली लगाने के टाइम बलेबाई क्योंकि बड़ा ट्रेक्टर वावनी के टाइम में बोनी के टाइम में नहीं चलता तब छोटे बहुत कामाते है दूसरा जब निंदामन जो होता है जो सांती जिसकों बोलते है कि मुंगफली वगेरा मांसे जो चीजे वीच में चलानी होती है तब खेत उते गीले तो उसमें छोटे थ्रेक्टर में यह ट्रेक्टर बहुत काम आता है जो बड़े थेक्टर नहीं चलते बहुत काम की चीज़ है, बड़ा जो यह हो लेकिन उडिो नहीं चलेगा, तभ ही चलता है और जो बड़ए बादी काम है वो घ्रैक्टर काम है पर खाए में है जासे अभी समर में इंटर में होता है, जो घड़ गयरहर करणे के लिए उसको खेल को चलाने तब करता है लेकिन जब गिला खेत हो तब ये ट्रेक्टर वोट काम आता है और 30 की जारी भी अग्जस्मेंट इसी में होती है इसलिए कमपनी ने उसमें भी चेंजिस करके ये ट्रेक्टर दिया है और बाकी इसकी कुछ खासियत है या चलाने में कैसा लग रहा है वो जैदिब बाई बता करके चिसानर के लेना लेना फोकस हो ताइक हमारा ये नहीं होता कि लेको और बात में अगरा अच्छी पासले हुई अच्छे पैसे मिले, भगवान अच्छी बारी से करता रहे, तब हम गाड़ी भी लेते हैं, आज कल किसान गाड़ीों में घूम रहे हैं, और आगे भी गूमेंगे, क्योंकि मेहनत करते हैं, तो पैसे कमाएंगे, तो बताते हैं त्रेक्टर आपको थोड़ा चला के किस तरह स अगर हैं, तो लेने में फाइदा है, और दूसरा, जब वीड की लिंग का वगएरा टाइम होता है, तो अम किसानों को क्या होता है, कि एक ही जटके में वीड किल करना होता है, ताकि जो हमने क्रोप लगाई उसका ग्रोथ बढ़े, क्योंकि वीड की वज़े से वो क्रोप क कि ग्रोथ कम होती है, तो ये बाहर भी, हम अपना खेत का काम हो गया, तो दूसरे के खेत में वीड के ले के भी जा सकते है, तो इस से हमारा कामकाज भी बड़ेगा, हमें जो किराया त्रैक्टर वगेरे का मिलता है, वो भी मिलेगा और छोटे बजेत में छोटी खेती में ये ट्रैक्टर पस्पर सपर मतलब कोई भी ले सकते हैं, शोटे किसान भी ले सकते हैं, 10-12-2-5-6-2 वाला किसान भी ले सकते है, लेकिन छोटा किसान जब बड़ा अट्रेक्टर नहीं ले पाता तो वो उनके लिए अच्छा एक ओप्शन है लाकि बल्देवबाई बताएंगे कि इंप्लीमेंस में क्या-क्या इसमें जो लगते हो चोटे में कल्टी खेपा रोटा वेटर जो होता है छोटे वाला तीन अब यह लो दोनों यूज करते हैं इसके जो गियर में थोड़े थी उसको उसमें अभी चेंज कर दी है तोड़ा टेकनोलोजी के हिसाब से पहले दो आ रहे थे बीचार कर दिया तुर टाइरों का गेप है अभी वो कितने का हो जाता है तो तो तीन जारी के यह जो लगती ह किसान जो होंगे उनको पता चली जाएगा कि जो लाइन के बीच का जो गेप होता है उसको जारी बोलते है तो अठाइस में खुद अठाइस की जारी से मुंगवली करता हूं तो उसमें क्या होता है कि जब भी ट्रेक्टर आता है चलने को तो वह एक हमें टेंशन होती कि आधके ट्रेक्टर में वह चेंज इस भी हो सकते अगर करने हो अभी देखते इसको थोड़ा चला करें अभी देखते को थोड़ा चला करें और यह lift होती है बहुत सारे जब्द्रेश plausit को भी नहीं हो पता होता है कि यह hold करने को होती है और यह lift करने को हो है तो सबस्ust की CommanderGal चाङतmäßig काते है अच्छा है एस के साइड गीयर है है सब्सक्रीज़ा SPEAKER हrah फ़स्ट चलता है यह first gear हो गया है और चलाते अविस्पूट करके भी में कर रहा हूं तो इसको पोई दिक्कत नहीं आ रही है तो इसकी साइज के मुकाबले काफी पावर्फुल है और लिफ का काम अच्छा लग रहा है कि पहले ही होता था कि हमारी जो इंजियन ब्रांच हाती है उसमें लीफ में थोड़े काइम में खराबी आती है या लूज हो जाती है लेकिन अभी इसमें वो कोई दिक्कत लग नहीं रही है मुझे पर यह काफी पावर्फुल भी लग रहा है ताकत भी इसकी देखते है आगे अभी थोड़ा तो थार्ड गियर में कितना बाता है वो देखते है अभी पूरी लिप डालके नहीं चल रहा है तो चल रहा है अभी पूरी लिप अंदर है तिर भी एक अच्छा रिस्पॉंस आरा है इसका अच्छा है त्राइ कर सकते है इस सेखंड गियर में को रहा है तो पास एक बड़ा ट्रेक्टर है सायद आगे चाके जमीन को इतना दबाता नहीं है लाइट वेट होता है बड़े ट्रेक्टर की मुख अबले ह swiftly एगए यह पिए थाड गिए लिए तहर भी दुन चलते हैं और यह स्पीड में जाएगा दोले बीजगल जले भी बोलते हैं वखाई कात्राज मुटे इसको जंगल जले भी बोलते और गोर असमीली भी बोलते है ना एक एक पास आने लेकर जाए इसको ओम के पास इसको बाल देखो तुम्हारा से कितने लंबे बहुत लंबे बहुत लंबे बाले देखो तो एज यूज बारती को ना जो भी चीज हम चलाता हूं में वह ट्राइ कर नी ओती है वह ठीक है उसक क कराओ तो मत करो कृमि अकर ये ऽा आ दो अबादय में जोattend कि घो निञीं स्क में जर्ड तफ स्ष्यी तहीज्या ना ओद देखुब एलो में जो होते हैं वह हह निञी चलते हैं कदुब को फश्मादया इसमादयो श्मादयार सकता यह जो चलते हैं ना चलते हैं जो जो च थूर थि अ है ई हूं हो जिए खोड़ा है छोटा है और अच्छा है काम की थीज़ तो इसकी अभी एक सर्विस भी नहीं वी वोगी निए एक महिने हुआ है यह तो इसकी सर्विसा कितनी आती है वैसे साल में तूर अगर आपको यह अच्छा लगए ओ तो आपके आसपास के जहां पे भी महींद्रा का शोरूम हें वहां पे जाके आप देख सकते हो यह ले सकते हो अगर आसपास में तू भाइका जहां पर गाले हम आँ नहीं कि एक नाम से ने नाम से, फिर दूसरे को भी कर सकते हैं, लेकिन इसी एक बार इंख्वाइरि करो क्योंकि यू राज को कोई बोलने की जड़रत है निक. कि आपने नहीं बहुत फेमस अपने नम से शोटे टेक्टर में को भी नमाहिंद्रा ट्रैक्टर मना रहा है 40 लाथ किसान-ग्रहाकों के मघंद्रा ट्रैक्टर पर कुछले 60 सालों से घरो से का जशनक और इस मोके पर Mahindra Tector खरीदने आपको मिलेंगे वेहत्तीन ओफर्स, को राकर्सक, एक्सचेंज डिल्स भी तो जल्दी से अपने नजदी की Mahindra Tector दिलसीद करें और बूप करें आपका पसंदीदा Mahindra Tector. अपरोगर सब्सक्राइबर तो स्पेस्याली बहुत ज्यादा कात्रा सब पसंदी यह वाले हैं अम लोग इसको बखाई बोलते और बहुत बार में यह बताता हूं लोग में भगवान जीस टाइम पर जो चीज रेडी करता है वो एकजस उस ताम पर खाने के लिए होती है जैस यहां पाधने निए चाने की थीज़ है। तो फिसी को हीट वेव है गर्मी लगी है यह जो थीक हो जाएंगे तो ठीक हो जाएंगे बाना कि अधियों हमार में बनाते ना थाड किया बनाते इसमें इसमें देखो पुर्षी से ज्यादा मैं इसमें बेखता हूं तो मजह आ बे अब निकल रहे हैं यहां से यहां पे ना पुराने क्रिकेट प्लेयर भी तो रहां दे को जम रही है तो में क्रिकेट में मैं वैसे कुछ बोडि में गया नहीं है अब लेकिन अभी बात करें थे कि पहले क्या था अगर कोई अच्छा परफर्फर्मंस अच्छा आर्टीस्ट अच्छा स्पोर्ट परसन है तो उसको अभी चांस मिल रहा है कि वह जो लोग लेने वाले होते जो स्लेक्टर होते उनकी नजर में आते पहले के टाइम में अगर जिनके टाइम में होता ना तो याज इंडिया की तीम में खेलते क्योंकि मुझे पता है कि इस लेवल की बोलिंग करते होंगे तो यह था पहले लेकिन अभी सब लोगों को चांस मिल गा है अच्छी बात